Kerala के एर्नाकुलम जिले के कलामासेरी इलाके में उनतीस अक्टूबर यानी रविवार के दिन सीरियल ब्लास्ट से पूरे देश में सनसनी फैल गई। यह ब्लास्ट यहोवा साक्षियों के कन्वेंशन सेंटर यानी एक प्रार्थना सभा में हुए। जब ब्लास्ट हुए तो सभा में करीब दो हज़ार लोग मौजूद थे। कमाल की बात यह है कि डोमिनिक मार्टिन नाम के एक युवक ने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया और दावा किया कि ये ब्लास्ट उसी ने किए हैं। इससे भी ज़्यादा आश्चर्यजनक है ब्लास्ट की वजह। मार्टिन का दावा है कि यहोवा साक्षी नाम के समुदाय की शिक्षाएं देश विरोधी हैं, इसलिए उसने ये ब्लास्ट किया। पुलिस के आगे सरेंडर करने से पहले मार्टिन फेसबुक पर लाइव भी आया और उसने कहा कि यहोवा साक्षियों की मंडली राष्ट्र विरोधी काम करती है, इसलिए उसने हमला किया। उसने कहा कि उसने यहोवा साक्षियों का गुमराह करने वाला आंदोलन देखा है और उसे ठीक करने की कोशिश की है। यही नहीं, फेसबुक लाइव में उसने कहा कि मेरा नाम मार्टिन है, यहोवा साक्षी समूह के सम्मेलन में bomb blast हुए हैं जिसमें बहुत बड़ी तबाही हुई है और मैं धमाकों की पूरी जिम्मेदारी लेता हूं। साथ ही उसने कहा कि फेसबुक लाइव ये समझाने के लिए कर रहा हूं कि मैंने यह काम क्यों किया। मार्टिन के दावे के बाद तमाम लोगों के मन में सवाल पैदा हो गया कि आखिर ये यहोवा साक्षी समुदाय है क्या और क्या है उसकी शिक्षाएं। तो चलिए इसके बारे में आपको विस्तार से बताते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यहोवा साक्षी ईसाई संप्रदाय का ही एक गुट है। यह एक खास तरह का ग्रुप है। इस ग्रुप की शुरुआत उन्नीसवीं सदी के अंत में संयुक्त राज्य अमेरिका में हुई थी। कमाल की बात यह है कि इसकी मान्यताएं और प्रथाएं मूल ईसाई धर्म से थोड़ी भिन्न हैं, लेकिन ये लोग खुद को ईसाई ही मानते हैं। ये यहोवा नाम के ईश्वर को मानते हैं और इनका विश्वास है कि दुनिया का अंत निकट है। यहोवा को मूलतः यहूदी भी मानते हैं, इसलिए कई बार लोगों को भ्रम होता है कि ये यहूदी संप्रदाय है, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल यहूदी संप्रदाय से ही अलग होकर दो हज़ार साल पहले ईसाई बने थे। ऐसे में ईसाइयों और यहूदियों की धार्मिक मान्यताएं कहीं-कहीं एक जैसी हैं। दोनों के ही धार्मिक ग्रंथों में ये दावा है कि पैगंबर मोजेज यानी मूसा को परमेश्वर ने अपना नाम यहोवा बताया था। ऐसे में यह समुदाय भी यहोवा को ही परमेश्वर मानता है, लेकिन बाइबल में आस्था रखता है। साल अठारह सौ सत्तर में अमेरिका में चार्ल्स तेज रसेल नाम के व्यक्ति ने बाइबल स्टूडेंट मूवमेंट की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ सोलह में रसेल की मृत्यु के बाद जेम्स फ्रैंकलिन रदरफोर्ड समूह के नेता बने और उन्नीस सौ इकतीस में इस ब्रांच को यहोवा साक्षी नाम दिया गया। रदरफोर्ड के नेतृत्व में यहोवा के साक्षियों ने तेजी से विकास किया। इस समूह के पूरे दुनिया में आज आठ दशमलव पाँच मिलियन यानी लगभग पिचासी लाख सदस्य हैं। इस संप्रदाय के लोग दुनिया के लगभग लगभग सभी देशों में फैले हैं। यह समूह दावा करता है कि इनके करीब पचास लाख सदस्य ऐसे हैं जो दूसरों को बाइबल पढ़ाने का काम करते हैं। इस समय भारत में इस समूह की उन्नीस सौ सैंतालीस मंडलियां हैं। भारत में यहोवा साक्षी एक व्यापक शैक्षिक कार्यक्रम संचालित करते हैं। अपने कार्यक्रम के तहत ये बाइबल का अध्ययन करवाते हैं और धार्मिक शिक्षा देते हैं। Kerala की बात करें तो यहाँ पर यहोवा समुदाय करीब सौ साल से ज़्यादा समय से सक्रिय है।
वहीं इनकी सभा में जो ब्लास्ट हुए उसकी बात करें तो अभी तक तीन लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं पचास से ज़्यादा लोग फिलहाल घायल हैं। हालांकि मार्टिन के दावे के बाद भी पुलिस जांच कर रही है कि मार्टिन सच बोल रहा है या मामले में कोई और साजिश है। धमाकों में हमास के कनेक्शन होने की भी आशंका जताई जा रही है। सच्चाई क्या है ये तो जांच के बाद ही पता चलेगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जल्द ही नया वीडियो लेकर आपके सामने फिर आएंगे। बने रहें न्यूज़ नेशन पर।